आटिकल डिकंट देक्ट के आगे देखकी यई हाँ फिर्स्ट लोग अप्रणाइज होके ता याधा है याधा है हम्हु कैसे फिर्स्ट लोग होडाना निक्स्ट energy can neither be created created nor be destroyed while although they can be converted into into one form of energy into another form quit out and I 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 we I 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 और यह हो जाएगा यह की विल बीपोल टो क्या पर होगे यू प्लेस्ट डबलू ना यह डबलू क्या है वोग यू क्या है है वोगी है यूड कर देओ देओ अन्यूं क यू टेओ को यूर्ड लेओ इंट अफिज फ्स देओ लूड इंट लूड आंट ओुड अविद लेओ लेदेओ लूड आंट फिजगे लू इंट ट्यूड है कि इस अवर। कि आगे चले हैं आगे चलिए एक यह बताया था हम लोगों नहीं कि सेकंड अच्छा और को बताया था ही टो बारा कुछ और कुछ टॉपिक बताया था मैंने आपको कि यह बताया था मैंने आपको कि साइक्लिक प्रोसेस क्या होता है इसका इसका फंबला बताया था इन ट्रॉपिक का अग्योड बंद अधिक डिल्टा देल्टा ती नहीं क्यू रिवर्सिबल्स नहीं हीट दो गारा क्यू रिवर्सिवल्स अपाटन तंप्रेच्च राइड गी टंप्रेच्च्रा इसको बताया था प्लिक देसे न्टों दिस इटिए थीक है आगे दिखिए अपिए इंट्रोपी एंट्रोपी वान हो गया जी नहीं हो गया एक और सी देखो ज़र डेल्टा-ईयू किटना बधाब दाओ और सीवी डेल्टा टी डेल्टा एच कितना अधा बता हो और सीपी डेल्टा टी यह वाला होगी यह वाला होगी वन अभी चलते हैं हम यह करना है देखें कि इसे इसे थर्ड लॉफ थर्मोडायनमिक्स आगे करें अगे थर्ड लॉफ अगे थर्मोडायनमिक्स बताई यह से क्या होता है तो बोलता है कि एट अप्सलूट टेंप्रेचर एट अप्सलूट टेंप्रेचर जीरो जी एंट्रोपी जो होगा और फो इतो बताया था ना परफेक्टली क्रिस्टलाइन सब्स्टांस देख लेते हैं इस टेकन है जीरो क्या लेंगे सर जीरो लेंगे याद रखेंगे आगे लिखेंगे याद देखेंगे डल्टा एस जू होगा ऐसे फामुला होगा जीरो टी क्यों रिवर्सिबल अपन टंप्रेटर है देल्टाइस को बोलते हैं इंट्रोपी चेंजिन इंट्रोपी चेंजिन इंट्रोपी आफ्टा सिस्ट्म कोई डाउट है आगे रिखेंगे ये को तक गिफ्स फिरी एनर्जी देखेंगे आगे चलाएं इंट्रोट कर लिजिए प्लीज किसी ओन हो धो भाुंपर फ्री सच्चा odor क सबचे है जिए छो प्रोगरी ओा होगो लिए ढँ эпिस संदल है गखक्षा कर भर्स शुम कर भर्सारी देखेंगे लिए एनर्टा है को तो इंगे आगे रिखेंगे एनर्स झाम आः डाओेंगे आगे जली यह बता है यह गिफ्स फ्रीए नर्जी जो होता है लोकित फ्रीर अनर्जी गिफ्स फ्रीए नर्जी यह क्या होता है सो दिलता जी तो डेल्टा जी जो हो सकता है है िंपर सकते है यह को ज МУЗЫКА5 हो सकता नेगेटिव भी Durit हो सकता है कि जीरो भी हो सकता है है कि जीरो किसके रही होगा पता है कि जीरो हगा है ौधि और सब्सक्राइब हो जाएगा मैंने पिएक्षिन और है एकल्ब्रियाब को जाएगा है और यिपौन्टेनियस ऑ्पिरियम हो जाएगा और चैनल अधारीतिम्हें букर deaf कि गारीतिम यह जाएगा चैनल हो और सप生 पुंटेनियस उसक्राइब क मैं नहीं सो एक्षिन और equilibrium आगे देखिए जैसे होता है क्या है दिखाते हैं इसको delta G will be equal to ऐसे करते हैं देखिए होता है इन्थाल की जो होगा ने यह बला delta S जो होता है U plus T delta S होता है याद रख लेना यह तो एक एक formula होता जो हमें याद रख लेना है आगे देखो सर यह तो आप बाद में भी कर लोगी अगे देखो एक हम ओक प्रूफ करने मेर्स फॉम्मूला प्रूफ कर दिया था मेर्स फॉमूला प्रूफ क्या होता मेर्स फॉमूला इस गामा क्या होता है गामा होता है सीपी भाई क्या सीवी राइट राइट आगे लिखो सर आगे जो टॉपिक करने जा रहे हैं वह अच्छा टॉपिक है वह है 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 से लोग है से लोग बताया था बनाक बोर्ण होट साइकल देखिये हैं क्या लिखा आपने है है से लोग लिए अब देखिए तो सबसे पहला चीज है हम जो करेंगे वर्क पर मला लिए आपने वर्क विल बीप्ल टूट पी डिल्टा भी राईट या इसल पी आई फाइनल दिशी दीड़ वर्क विल बीट टू वाक विल बीट फूल टू हो जाएगा कर ली यह एक होता है हम वोग करना जा रहा है क्या करना जा रहा है इंठाल्पी इंठाल्पी बताव सर इंठाल्पी में डिसकस्कर लिया था याच होता है the heat content of the system at the constant pressure at the constant temperature they are known as as enthalpy here are the heat they are called the enthalpy here are the cases what are the formula a few reversible upon T will be equal to delta S where T is temperature in Kelvin in Kelvin the second is the heat in a reversible and delta S पोलते हैं चेंज इन इन टो जांगे देखें एक्सेंसिव प्रुपर्टी बिता दिया था मैंने आपको अप्यादी हो गया होगा एक्सेंसिव प्रुपर्टी आपको इन टेंसिव प्रुपर्टी बता दिया था और मैंने आपको इस एजांपल पर रहें बता दिया था तिर बने बताया था कि आपको प्रेश्टर के कितने उनिट्स होते हैं ति बताया था मैंने आरकी दू वैलू याद रख लेजिएगा 8.314 जूल मोल पर जूल पर मोल पर कैल्विन और 0.0821 लीटर एटियंग पर मोल पर कैल्विन याद कर जीए स्कॉट आओ परिखश कि वजयर कि जीए आओ पर कैल्प्तूर निए Christmas ता अब देखिए इसमें का का देरा यहां देखिए सबसे बड़ी चीज क्या क्या है पहला है कि इन्थेल्पी ओप अब इन्थेल्पी और फ्यूजन इसमें क्या होता है इन्थेल्पी ओफ्यूजन में कि इन्थेल्पी ओप फ्यूजन जो होता है इदर हीट एनर्जी हीट एनर्जी और क्या बोलोगे सर इन्थेल्पी ओफ्यूजन जो होगा यह जो होगा is the heat energy or change in the enthalpy when one mole of one mole of a solid you over at its melting point at its melting point okay its converted इस्कनवार्टटड into a liquid state क्या बोल्लेंगा मतले बहुकर देखें बोल रहा है यहां मेरे पास्वाटर है जिलिक्विड है आई से, वाटर है, फ्यूजन है, इस सिक्स पॉइंट जीरो कीलो जूल पर मोई, यह है, यह है, इस इस कोड़ वाट, इंथेल्प्य फ्यूजन, क्या है क्लास ए, इंथेल्प्य फ्यूजन, कितना हीट लगा, इस सोल्ट से किस में, वाट हो जाता है, लिक्विड में, उस को बोलते है, मतलब की, एक मौल अफ। सॉल्ट को, वन मौल अफ। लिक्विड में कंवर्ट करने के लिए, जो भी हीट रिक्वाएड है, और नून एज कि नून एज क्या बोलेंगो उसको वाटेवर एमाउंट अपीड़ाइट लुकाईगे देश्वाइट अपर रियाक्षिन हीट अपर रियाक्षिन अब बतल कि यह है कि अब मतलब मालो कि आप कोई चीज है राइट मालो कि आइस है आइस का श्रेट सॉलिड है अब सॉलिड से किसमें करणा रहा है और शॉलिड साब इसको लिक्वेट बेकान वड् tumori उसको ईंचा इंसको बोड़ते इंठरेल प्लिद और प्लिव कि यह अग्या डाओ गे चला ओगे लिखिए इंध रिके मेर वेपाराजिएश्ट अटाओ इसको देखिए अन्ठेल्पी ओव व बीपपजिशेशन उसमें क्या होता इंतल्पी वे पराइज़ेशन में है यह देखिए है सबस्क्राइचक और टो हो सबस्कों सबस्Chat के आ से कि इस में कि इस डिटेफाइम it is defined as the heat change heat energy or change in enthalpy in 30 when one mole of of a liquid at its boiling point point changes to gaseous state al یow कैसे क्या डिफर आपर कि थैज एक है कि 7 गे ना ऑचने ही है ना अचन्योड आज कि यह आज रखिए पुराउट है कि कितना हीट लग रहा है उसको क्या करने में एक स्ट्रीट से दूसरे स्ट्रीट में क्या करने में का नवर्ट करने कि आया है कि क्या जागता है यह हां जी हां तो मतलब कि कितना एनर्जी लगता है कि क्या हो जाए उसमें ताकि यह यह जो है कि जैसे कि कितना एनर्जी लगे ताकि को कनवर्ट हो जाए एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में आगे देखो सर कि जैसे क्या होता है कि एक होता है इन्थैल्पी ओफ कि सब्लीमेशन तो मतलब नाम से क्लियर है यह जो सॉलिट से किदर जा रहा है से कितना एमांट अफ इन्थैर्पी लगेगा सॉलिट से किदर जाएगा यह गैस जाएगा इसको बोलते हैं वन मॉल ओफ मॉल ओफ बबात है कि अठाव मेक काने बाता है अब इक ओण देख है एज लंग रिडाकर बाताira बबाता है अब इस युट ने जालना ओछ दो है इस्टैटल्प हैतो है दुंट पर में ओख भी at है कि किस तंडर इंथ्ल्पी फस्मेशन नमतलब होते है कितना इंथ्ल gegen इसका मतलब है इंथ्यल्पी फॉर्मेशन हूप इंथ्यल्पी फॉर्मेशन 23ец is defined as the change in in enthalpy of one more of substance from its its Construiting जो भी उसके पार्टिकल है कंस्ट्वेंट बोलते हैं एलिमेंट अंडर अस्टेंडर कंडिशन अंडर स्टेंडर कंडिशन अंडर अंडर स्टेंडर कंडिशन ऑफ टंप्रेचर जो भी टंप्रेचर रहा है उसी पर जो भी लाई करते होंगे एक टू नाइंटीएट केलिविन और वन एटीम प्रेशर यह इसकी वैलू कुराउट है हैंजी क्या मतला है बहुत जिनिस पीपल इसका हुम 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 आगे चले हैं जैसे क्या होता है इक शी देखो हाँ जैसे हैं हमारा पाइक और लिख लो है इसको देते देखो है इसको बोलते हैं इंधाल्पी ऊफ कंबर्शन किसे बोलते रखवाड़ा हुम है लस्टेन की Spicy चरुवर क疫र सब्सक्वाइन और वहिश्टे है है देखो सिर बोल रहे है it is the, it is defined as, as the heat energy change or change in enthalpy, in thalby that the company by the combustion of one more half a substance है इन एक्सेस है और और ऑक्सिजन देखो देखो इसको देखो ऐसे कितना एक मोल जलाया हमने कितना हमारे पास क्या हो गया क्या हो गया प्लस यूट बोल रहा कि जब एक मोल जलाओ गया कितना इन थेल्पियों चेंज हो रहा आपका कोई बताना है आ रहा क्या बोला मैंने क्या है बोला कि जब आप एक मोल किसी को भी जलाओ गया तो जो भी आपको एनर्जी लगता जो भी एनर्जी रिलीज होता होगा उसको क्या बोलते हैं क्या है अधर एक मोल आप किसी भी जो भी एनर्जी रिलीज होगा उसको हम बोलते हैं थैल्पिय आफ क्या कंबर्शन बोलते हैं आगे देखें से एक थर्मो केमिकल एक्वेशन देखें से देखकों देखें ऐर्मो और हुआ थर्मो केमिकल एक्वेशन क्या है अब्सक्रावivenessi को यह थर्मो केнихवेशन क्या पतां अथी जो मतलब क्या क्या करतां पर एक तो यहां में स्टेट लिखा रहे है दूसरा क्या है दिखा रहे हैं थीसरा क्या है इंधेल्पी रहे है चेंजने थेल्पी रिखा रहे है और मोल्ड रिखा रहे है नंबर आफ मोल्ड़ों से अल्सों स्टेटेट कि या बोलते हैं थार्मो केमिकल एक्वेशन कोई राउट है याद कर लिए मैं बता रहा हूं एक एजामपल से अगर सपोज मैंना पर एक एक एक्वेशन दिया मैंना ऐसा जैसे क्या है एंट टू थ्री एस्टू तू एन एस्ट्री गाईस अगर इसमें क्या क्या दिया हूए से थे भूब सब कुई दिया हूए कि कितना एनर्जी रिलेज हुआ हुआ है जो पितना एनर्जी रिलीज हुआ है टू एनस्ट्री गाई टू कि दिया हूए साथ में थ्री एस्टू डेल्टा अरच में प्रॉस में लिए दिया हूए ऑफ थे इसले बाने आप सीखी जाओ पर इसी जीए जैसे पहली बात देखतें हैं यह रियक्शन टूटली बालेंस है ना बालेंस है अच्छी चीज अगरेंस है क्या फिजिकल एस्टेट लिखा हूए सबका क्यों क्युआ फिजिकल एस् जहां जो होता है डेल रह अच्छे मतलाइं थालपी रिलिज और वह भी दिया हुआ है पर मोल यह दिया हुआ है यह भी दिया हुआ है इसारी चीज़ें दियो ही है तो वैट क्या बूलेंगे इसको पता है यह थर्मो केमिकल एक्वेशन है थर्मो केमिकल एक्वेशन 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 थर्मो केमिकल बस्कान कि अगर आप यह दोनों का माइट हो के इस बन रहें है अगर यह दोनों único Day बन रहे हैं और यह बीडिया हुए हमें में अग्माइज और आप इसको रिवर्ट कर दो roommate सिर्यक्शन को ति इंतल पेज़ कर दो एंधाल्पी करिसाल और है इंमे इंधाल्पी इसाइट है इन अमें संफस्लेक्स कि और साइल वेवें कि दो यह रिवर्श दो जैमिकल रिएक्शिंग राइट या रखले ना कोड़ा उन्याना यह जाल्द रिशुट कोपी कर लेजेक बार किली यह जाल्द रिशुट कोपी कर लेजेक बार किली क्यों यार किली यह जाल्द रिवर्ण लिवर्ण यह जाल्द रिवर्ण यह जाल्त बेब खरस भीजटर करता है यह कर दो दो कर दो कि आ पलोगा कर दो अगड़ कर दो अबंग इंगा कर दो पारी जो हम महा वड़ा कि दो आब दी लाका है जो होता है कि एक लिए को सब्सक्राइब के हैसे स्लोग क्या अधा बताता हुआ है हैसे स्लोग है कि आफ है कॉंस्टेंड है हीट सामेशन है देखो इसका मतलब बताता हम आपको जैसे क्या होता है है हैसे लोग ऑफ कॉंस्टेंड हीट समेशन देखें यह बोलता है जो टोटल जो हीट होगा दी टोटल अमाउंट ओफ हीट यह वॉल्ब और एपजोब इनर रियक्शन किसी भी रियक्शन में इत्सेम इन यहहोगा वेदर इनर एक्षिन टेक्स प्लेस इन वन श्टेप और इन रियक्शन टेक्व प्लेस इन है अंजी बदाएए हैंजी यह वेरी गुड़ा ना मोदन के 11 और 12 दोने ले रहे न उसका निखले आपने तोटल अमाउंट अफीट ईवल्ब और आप जोर्ब इन रियक्शन इज सेम वेदर देशन टेक प्लेस इन वन स्टेप और इन नंबर आफ स्टेप आप एक स्टेप में करो या दो स्टेप में करो जो टोटल अमाउंट आफ रियक्शन जो होगा क्या होगा सेम होगा आगे देखिए जैसे होता क्या है हटाओ इसको जैसे क्या इसको देखिए जैसे क्या इसको देखिए एक सी ग्रैफाइट है यह सॉलिड है ओटू है गैस है सी ओटू गैस है हीट अफ रियक्शन जो होगा माइनस थी थर्टिनाइन पॉइंट फाइब किलो जूल पर मोल दूसरा है यह सी ओ टू शी ओ गैस हाफ ओ टू गैस यह सी ओ टू गैस हो जाएगा इसका इंट्रपिय फे रियक्शन जो है माइनस तू एटी थी पॉइंट जिरो कीलो जूल पर मोल है अगला है अब इसको लिएक्शनों का मैंड करोगे सी ओ गैस देल्टा एच्छार का रिएक्शन है 283.0 kg पर मोल तो दिस इड़े हाव वे आप डिस्क्राइब है यह है फॉर्स्ट रियक्शन सेकेंड रियक्शन फॉर्स्ट करोगे ना इसका मतले भी आजाएगा देखो सर दिखाता हुए है यह से पहले बी जाते हैं कि भी से सी जाते हैं फिर सी से डी जाते हैं अगर आपको ए से भी जाना है तो अब कैसे भी लौट कर आओ अब इस पाथ से च्टना एनर्जी लगेगा आप इस वाले पाथ से इस वाले पाथ से दिस प्लस दिस प्लस दिस वाले से इन तीनों का समेशन इसके बराबर होगा delta h will be equal to what delta h1 plus delta h2 plus delta h3 right so total heat so total enthalpy change किसके एकवल होगा मेरे भाई कि सब पार्ट के एकवल होगा हाया ना है हम जी आगया चले कि तो अब किस कितने भी स्टेप में जाओ कोई फरक नहीं पड़ता है कि आगे चले कि लिखे बॉर्न हाइबर साइकल है चले है लिखे लिखे लिए बॉर्न हाइबर साइकल जैसे क्या होता है यह बोलता है कि एट इस नोट पॉसिबल को जैसे क्या हुआ है हुआ है तो यहँ बॉर्न कि आगे विखे लिखे नगा कि तो यह ए न comment het कि बाइडारेक्ट मेथर्ड यह पढ़ा है आपको मैंने पढ़ाया है तो यह पर सुन लो बोर्म हमापर साइकल क्या बोलता है कि आपको अगर सपोर्ज मालो की यह बनाना है फॉर्मेशन एने प्लस सील माइनस गैस बनाना है तो पहले क्या करना पड़ता है इसको बनाने के लिए सोडियम लोगे सोडियम को हीट दोगे मतलब इस सोडियम को हीट ऑफ सब्लिमेशन दोगे तो एने प्लस बन जाएगा फिर यहां से निकालोगे मतलब अपने हीट दिया गैस बनाने के लिए यह गैस बनेगा पहले और हीट दोगे तो यह लेक्रॉन लूच करेगा तो यह जो दोनों हीट लगेंगे इसमें यह दोनों देखो डेल्टा सब्लिमेशन प्लस डेल्टा एच वन फर्स्ट केस में इसका देखो हाफ सील टू है सील गयस है तो इसको तोड़ना पड़ेगा तो बॉन्ड डिसोसियेशन एन्थैल्पी बॉन्ड डिसोसियेशन इन्थैल्पी जैसे ऐसे करोगे हाफ डल्टा एच बॉन्ड डिसोसियेशन वन टॉन्टी वन किलो जूल पर मुल्ख होगा यह भी एक तरीका है यह दूसरा देखो सर एक यह वाला हो गया तो बोलने का मतलब जितना इसको बनाने के लिए आपको दोनों एनर्जी आड़ करने पड़ेगी यह वाला और इसको आड़ करने के लिए एवी एनर्जी आड़ करने पड़ेगी जम दोनों एड़ कर देंगे बीए लिए बना प्लस गयासवाला स्यल मैं गयासवाला था अड़ आड़ यह वाला तो आड़ दो करने अड़ आड़ दो अड़ेगी नीड़े प्रूड विए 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 we have to add all the enthalpy change कोई डाउट है आया क्या कैसे भी हम करके totally अगर वहाँ जाना है तो हमें totally करना पड़ेगा हैंजी अठार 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 यस हो गया अंग्व अजयर आप यस को देता हूं अट अधिव कैसे आप करोगी सरड़ शजाआएं हैं इसको रीध़ अधि तो आप क्या कर सकते हैं, we can add, add, all these energy, energy to get, final answer, right, यहां देखिए, आगे चलें, चलिए, एक और लिखे, आपको स्वाज़ माया है क्या, यह एक होचा, as spontanity, मतलब, spontaneous process, कौन सा process है, कुड़ा हुट है, तेखिए, देखिए, देखिए, देखिए आवने, जो इस पॉटनियोस प्रोसेस, बताव से अप्रोसेस, which can take place by itself, or has a tendency to take place, is called, called, spontaneous process, क्या बोती आशर इस को, spontaneous, right, yeah, this process is called what, this process is called, it's called, spontaneous process, I hope it's all right, देखिए, जो प्रोसेस खुच से नहीं होता है, a process, which cannot take place, by itself, are known as, known as continuous process, yes, spontaneous खुद बखुद हो जाए, self, यह जो होता है, non-spontaneous, not self, कोड़ा उठे, निक्के जादी से, अ Nवके जाँ, जो होता है, ग्री टुदद बखुद, यह जाए, लुदद ऑे, झाल झाल हो गया चलिए तो इस्पोंटेनियस हो गया नॉन इस्पोंटेनियस हो गया अब हम डिस्कस करेंगे सेर देखिए इंट्रॉपी इंट्रॉपी के से बोलते हैं डिस्कस करता है इंट्रॉपी तो आपको पता ही है चलिए गिफ्स फ्री एनर्जी बता दो गिफ्स फ्री एनर्जी गिफ्स फ्रेणर्जी इनर्जी करा देता हूं भी करा देता हूं लेखिए यह क्या होता है कि एक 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 न्यू थर्मडानमिक फंट्शन है फंट्शन धिफ्ट्शन धिफ्ट्शनर्जी और गिफ्ट्शन ऐसे डिफाइन है जी विल बीकुल टो एच टी रेल्टाइस यह वाद इसकी वैलू कुछ ऐसे डिफाइन है जैसे टी रेल्टाइस गिफ्ट्शनर्जी इन्थेल्पी चेंज नो नो या इन्ट्रपी चेंज यह तर्फेटर इन्ट्रपी चेंज कुछ राउट है डिल्टाइज विल बीगुल टो गरोगा डिल्टाइज टी डिल्टाइस जीरो कब होगा इसको रिफ्लाज दी से कर दो यह तर्फेटर गादनर्टाइस अर्फेटर राउ़ यह तर्फेटर इन्ट्रप्शनर्प्टाइस हुआ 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 है अगे तरह हुआ है जिसा होता क्या है है कि हमें है सब कुछ पता है कि यह फर्मूला हो रहे हैं पर डेल्टा-जी के फर्मूला याथ कर लेते हैं अभी आपको हुआ है ऐसा करना ना मुश्कान इस वर नंबर पर मेरे को ठीक है उसल नंबर से मैं मेसेज़ कर दोंगा आप नोट्स बनाई है को सब्सक्राइब और अप्लोड कीजिए को सब्सक्राइब हो जाए है ठीक है हो जाएगा अन्हाय हो जाएगाथ इनकेश है कर दोंगेन है एक लेडेश में आपको प्राइब उस थे क्राएगात विखे डातिसक्राइब पाई आपको जाएगाय विखे झाल झाल